पूर्णी बच्चों चैगोदेव मेरा माम जोगे कोड़ ठाको रहे और मैं आप लोगों का हिंदी रीगर बच्चों पीछले कर्चा में आप लोगों ने क्या प्राइब पूछ याद है कि वर्ण माला अच्छा तो बच्चों पीछले कर्चा में हमारे साथ सिख्षी का नम्रता में पाठ एक वर्ण माला पुड़ायता आप लोगों यस बच्चों आप लोगों क्लियर है तो समझ में आगे है वर्ण माला क्या है कि अग्या तो आज हम पार्ट एक वर्ण माला फिर से रिवाइस करते हैं जहां पें तमझ में नहीं आया हो तो डाउट वर्ण में पूचिती जेगा अज फिर से यह पार हम वर्ण माला रिवाइस करते हैं वक्या बच्चों आज नए चेप्टर पढ़ेंगे नहीं उसी को इसे क्लास में लोग पढ़ेते हैं एक बार फिर से रिवाइस करते हैं तो बच्चों वर्ण माला वर्ण वर्ण क्या है कि वर्ण किसे गरते हैं बच्चों भासा की सबसे चोटी रोप चोटी इकाई वर्ण के लाविए और वर्णों से शब्द बनते हैं जब वर्ण आपस में जुट जाते हैं अलग-अलग वर्ण तो शब्द का निर्वाण होता है और जब अलग-अलग सब आपस में होते हैं एक साथ तो बच्चों वर्ण किसे कहते हैं आसा की सबसे चोटी इकाई वर्ण कहलाती है क्या कहलाती है वर्ण और वर्णों के क्रम्बर कम्मूं को वर्णों मावट जाते हैं बच्चों जैसे कि आप लोगोंने फुल देखा होता फुल जो पुझा पाट या मंदिरों में चड़ाते हैं बगिचे में जो फुलते हैं जानते हैं देखें अच्छा बताइए आप अलग अलग तरह के पुल को तोड़कर लाएं और एक धागे में सारे पुलों को गुत दियें क्या कि गुत दियें तो क्या बना माला क्या बना माला जैसे आपको दिया हो यह अलग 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 वर्ण को एक कतार में एक सिक्वेंस में क्रम मत से लिखते हैं अब वर्ण माला क्या बनता है वर्ण माला क्या प्रक्रण समझ में आगया क्लियर है । आए बच्चों अब हम में बूक देखते हैं कि खुल कितने वर्ण माला होते हैं झाल झाल